कोरोना वाइरस के उद्गम स्थल को लेकर और वाइरस के उद्गम को लेकर आज तक सही जाच नहीं हो पाई है इसी को लेकर नाकपू प्रेस कलब की तरफ से प्रेस मीट में शामिल होने के लिए नागरे को पस्तित हुए इस दौरान वक्ताओं ने अपनी बात रखी एक वाइरस जिसने पूरी दुनिया को हिलाक रख दिया था आप नागरेकों के मन में कोरोना वाइरस को लेकर चिंताए बढ़ी थी लोगों को जाकरुक बनाने के लिए अकबार, सोशल मीडिया और टेलिविजन का उप्योग किया जा रहा था बच्चों से लेकर वैसकों तक होने वाली चर्चाओं का कीदर बिंदू कोरोना वाइरस था लेकिन ये तो वो तत्य हैं जिसे हमें और आपको दिखाया गया लेकिन इसके पीछे का असली कारण क्या है ये जानना जरूरी है दरसल इसी बात के सत्यता को जानने के लिए प्रेस क्लब में एक कारिकरम का एयोचन किया गया जिसमें वक्ताओं ने अपनी बाते रखी लिए क्या जरूरी है सब्सक्राइब जबाबदार कोन आए तो विपक्षा है कॉंग्रेस पारिटी चिदंबरम राहूल गांदी यानि सुर्वाजी चाड़ा मदे यचाव संदर्वा मदे घदारोल केला कि लगा वैक्सीन सरकार चुप पैठी है लोगडाउन जूनी कर रहे है तो नैचरली सक्ता गवार तलब रहे कि वाइरस के मुद्दे को लेकर उन्होंने विपक्ष को भी आड़े हातों लेकर उनकी कारिप्रनाली पर सवाल उठाए डर के मारे लोगों के मरने का आकड़ा जादा था ना की वाइरस के वज़े से लोगों को ऐसे अंदर विश्वास में डालने के लिए इसके जिम्मदार लोगों पर कड़ी से कड़ी कारवाही की जानी चाहिए इस संदर में उन्होंने कोट में भी एक याची का दायर की थी जिसमें उन्होंने मांग की है कि कोरोना के वैक्सिन से मरने वाले और बिना वैक्सिन से मरने वालों की एकुरेट संख्या बताई जाए खेर ये भी एक खोच का विशह है कैमरा परसन राजकुमार मोहड के साथ रुपा पंडित की रिपोर्ट